Hello everyone, Banty Dhiman this side. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको आलस दूर करने के पांच बेहतरीन तरीके शेयर करने वाला हूं। इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, इसी प्रकार की बेहतरीन वीडियोस को देखने के लिए जो आपकी लाइफ को बेहतरीन बनाने में हेल्प करेंगी। तो वीडियो कंटिन्यू करते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए। Number one, five second rule. दोस्तों, जब भी आपके मन में कुछ करने का आए, अब कुछ करने का मतलब जैसे पानी पीने जाना, खाना खाने के लिए बैठना, एक्सरसाइज के लिए जाना, कुछ काम करने के लिए बैठना, नहाने जाना, टॉयलेट जाना या कुछ भी और, तो फाइव सेकंड के अंदर ही फटाक से उठ जाइए। क्योंकि अगर आपने उस फाइव सेकंड के अंदर ज़रा से भी देरी कर दी तो आपका माइंड कोई ना कोई बहाना ज़रूर ढूंढ ही लेगा, बना ही लेगा उस काम को बाद में करने का या उस काम को टाल देने का। इसलिए अब अगली बार जब भी आप कोई काम करो तो पाँच तक काउंट करो और फटाक से उठ जाओ। Number two, one percent rule. दोस्तों, अगर आप कुछ सीख रहे हो लेकिन ज़्यादा देर तक उस चीज़ पे आप टिक नहीं पा रहे हो क्योंकि वो बड़ा लग रहा है, तो एटलीस्ट ये सिस्टम बना लो कि कम से कम एक परसेंट हर रोज़ उससे कुछ ना कुछ सीखना ही है। चाहे फिर आपको पाँच मिनट के लिए ही क्यों ना पढ़ना पड़े, लेकिन पाँच मिनट के लिए भी ना पढ़ना या ना कुछ सीखना, ऐसा एक भी दिन नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुछ ना करने से बेहतर है कुछ तो करो। Number three, Pomodoro technique. दोस्तों, यह टेक्निक एक जगह पर बैठकर काम करने वालों के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव है। जब भी कुछ भी पढ़ने के लिए या कुछ भी काम करने के लिए आप बैठो तो 25 मिनट का एक अलार्म सेट कर दो। अब ऐसा करने से आपको आलस नहीं आएगा, क्योंकि आपको सिर्फ 25 मिनट के लिए ही तो बैठना है। अब 25 मिनट के बाद एक 5 मिनट का ब्रेक लो। अब उस 5 मिनट के ब्रेक में आप फ़ोन कॉल कर सकते हो, बाहर जा सकते हो, वगैरह वगैरह। अब ऐसा करना क्यों है? ऐसा इसलिए करना है क्योंकि वो 5 सेकंड का ब्रेक ही आपको प्रोडक्टिविटी देता है। नंबर फोर, डेडलाइन और कैलेंडर वर्क। दोस्तों, अगर किसी भी काम की डेडलाइन बनी हुई हो तो चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं वो डिले ना हो। और गूगल कैलेंडर का बहुत बेहतर तरीके से इस्तेमाल करना शुरू कर दो। हर डेट में कुछ ना कुछ काम करने के लिए पहले से ही लिख दो और फिर कैलेंडर पर हर वक्त अपनी नज़र रखो। Number five, fool your mind. दोस्तों, इस बात को आप सब जानते हैं कि जब हम किसी काम को कर रहे होते हैं उस वक्त हमें आलस नहीं आता, लेकिन आलस सिर्फ उस काम को शुरू करने में आता है। फॉर एग्जाम्पल, जिम जाने के बाद आलस नहीं आता, लेकिन जिम जाने के लिए आलस ज़रूर आता है। इसी प्रकार किताब को पढ़ने से आलस नहीं आता, लेकिन किताब को उठाने में ही या किताब का पहला पन्ना पढ़ने में ही सिर्फ आलस आ जाता है।
अब से आपको करना क्या है, आप ऐसा समझो कि अब मैंने जिम के अंदर सिर्फ दो पुशअप्स लगाने के लिए ही जाना है और सिर्फ मैंने जिम के अंदर दस मिनट का ही टाइम स्पेंड करना है। इसी तरह मैंने सिर्फ किताब के दो पेज ही पढ़ने हैं। अगर आप ऐसा समझते हैं तो आपका दिमाग इस चीज़ पर एक्शन ले लेगा और उसके बाद जब भी आप शुरू करोगे तो क्या पता आप धीरे-धीरे इसको और ज़्यादा बेहतर तरीके से करने लग जाओगे। इस तरह से आप अपनी आलस को बाय बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप मुझे कमेंट करके बताइए इन पांचों में से कौन सा तरीका आपको सबसे बेहतर लगा। मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपको पता है आपके एक शेयर से किसी को सही दिशा मिल सकती है। ऐसी और बेहतरीन वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना अगर अभी तक आपने नहीं किया हो तो। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।